नमस्कार, स्वागत है Iofs Hindi के एक और धमाकेदार वीडियो में। मैं आपको आज की इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, एक Option Trader जो है ना, वो सफल Trader बनने के लिए उनको क्या-क्या सीखना सबसे पहले और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। देखिए, जब भी लोग ऑप्शंस में ट्रेडिंग करने आते हैं ना, तो वो confused रहते हैं कि हमें क्या-क्या सीखना चाहिए। आप अगर छः महीना एक साल से अभी ट्रेडिंग कर रहे हो और आप अगर रेगुलर लॉस कर रहे हो ना, तो आपके दिमाग में सवाल चलता होगा कि यार ये क्या सीखूं, कहाँ पे मिस हो रहा है जिससे मैं सही ढंग से ट्रेड ले नहीं पा रहा हूँ। अगर आपके दिमाग में ये तमाम तरह का जो सवाल है ना, वो अगर चल रहा है तो आपको आज की इस वीडियो में सारे सवालों का जवाब मिलने वाला है, एकदम क्लियर और सरल भाषा में। तो चलिए वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर आप फ्री लर्निंग TELEGRAM चैनल को ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है, देखिए मैं आप लोगों को ना क्लियर और आसान शब्दों में बताना चाहता हूँ। हम लोग जब भी ऑप्शंस में ट्रेडिंग करने आते हैं तो ऑलरेडी हमारे पास क्या होता है कि stock market के बारे में जानकारी होती है। stock market के मतलब क्या है कि जो फंडामेंटल है, देखिए stock market का फंडामेंटल ये तो हम लोग जानते हैं, तभी ट्रेडिंग करने आते हैं। उसके बाद ऑप्शंस क्या है, ऑप्शंस या फ्यूचर्स, इसके बारे में भी हम लोग जानते हैं, कहीं ना कहीं जानते हैं तभी ट्रेडिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो आपके लिए भी मैं बता दूं, हालांकि फंडामेंटल और ऑप्शन एंड फ्यूचर्स के बारे में मैं ऑलरेडी बताया हुआ हूं। ठीक है, तो देखो ये हम लोग जानते हैं, फंडामेंटल सीख लेते हैं, ऑप्शन एंड फ्यूचर को जानते हैं, बाय करना एंड सेल करना, इसको भी हम लोग समझते हैं कि कब बाय करना है कब सेल करना है। ठीक है, यानी मार्केट ऊपर जा रहा है तो कॉल बाय कर लूँ, मार्केट नीचे जा रहा है तो पुट बाय कर लूँ, इन सब चीज़ों के बारे में जानते हैं। उसके बाद देखिए असली जो है हमारा option trading में वो क्या है। ठीक है, चार्ट को सीखना है, price action को सीखना है, चार्ट पैटर्न को, कैंडलस्टिक पैटर्न को, option chain क्या सीखूं जिससे मैं एक सफल Trader बनूं। ठीक है, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप आज की इस वीडियो में ना बताऊंगा। दोस्तों हमें ना पार्ट बाय पार्ट सीखना है। देखो सीखने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम जो भी सीखेंगे ना उसमें जो है 90 से 10, ये 90-10 का रेशियो होने वाला है। ठीक है, अब 90 कौन है, 10 क्या है, वो भी मैं आपको बताऊंगा, ध्यान से समझिएगा। ठीक है, तो देखो आप ना fundamental, option and futures, buy कब करना है, सेल कब करना है, मतलब कि ऊपर जा रहा है तो बाय करना है, नीचे जाना है तो सेल करना है, यानी कॉल पुट, ये सब आप समझ गए हो। ठीक है, ये सब समझ लिए हो। अब आप चाहते हो कि मैं ना अच्छे से पहले जीरो लेवल से सीखूं, तो सबसे पहले आपको क्या सीखना चाहिए। ठीक है, देखो आपके पास डीमैट अकाउंट हो गया, डीमैट अकाउंट को आप अच्छे से चलाना सीख गए, उनके जो भी अंदर का इंटरफेस है वो समझ गए, वो सब होता है बेसिक चीज। ठीक है, तो वो बेसिक चीजें आप सीख गए हैं। ओके, अभी देखो आपको सबसे पहले क्या सीखना है, नंबर वन। ठीक है, देखो नंबर वन, आपको सबसे पहले चार्ट के बारे में सीखना है, chart analysis. ठीक है, chart analysis, यहाँ पे chart analysis को आपको सीखना होगा। देखो chart analysis के अंदर ना बहुत सारे और पार्ट्स हैं, वो मैं अभी आपको बताऊंगा। दूसरा हमारा क्या होगा स्टेप, वो होगा मेरा option chain, ठीक है। Option chain, option chain के अंदर में भी माइक्रो पार्ट्स है, वो भी मैं आपके साथ क्लियर कर दूंगा, ठीक है। देखो तीसरा होता है हमारा price action, ठीक है। ये मैं आपको जो होता है ना एक सीक्वेंस वाइज मैं आपको बता रहा हूं कि हमें किसके बाद क्या सीखना है, क्यों उसका रीजन है। देखो चार्ट हमें पहले सीखना है, तो चार्ट के अंदर ही होता है price action, लेकिन हम chart analysis, जैसे चार्ट के ऊपर क्या होगा, देखो इसका माइक्रो नीच मैं आपको बता दूं, चार्ट के ऊपर क्या है, हमें सपोर्ट ढूंढना, ठीक है, हमें रेजिस्टेंस ढूंढना, और उसके बाद देखो यहाँ पे अपना एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट, ठीक है, जिसे हम लोग कह सकते हैं टारगेट, ठीक है, और इसके अंदर होता है एसएल। एसएल को भी आपको सब चार्ट के अंदर ही आपको मिल जाएगा टेक्निकल एनालिसिस जब आप सीखोगे तो। तो चार्ट के अंदर आपको सपोर्ट, रेजिस्टेंस, एंट्री, एग्जिट, यानी एसएल लगाना, टारगेट लगाना, इन चीज़ों को आप क्या करोगे, सीखोगे। चार्ट को आप फिल करना सीखोगे। फिल करना कैसे सीखना है वो भी मैं आप लोगों को सब कुछ बताऊंगा, बस आप अपने भाई के ऊपर भरोसा रखिए, चैनल को सब्सक्राइब करके TELEGRAM से जरूर जुड़िएगा। तो चार्ट को फिल जब आप करोगे तो आपको सपोर्ट, आपको रेजिस्टेंस, कहां पर हमें एंट्री लेना है, कहां पर हमें एग्जिट लेना है। देखो सपोर्ट अलग चीज है, एंट्री अलग चीज है, रेजिस्टेंस अलग चीज है और एग्जिट टारगेट मेरा अलग चीज है। आप इस सबको कंपेयर एक में बिल्कुल मत करना, ठीक है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले chart analysis को अच्छे से सीख लेना है। अब देखो चार्ट के अंदर इन सब चीजों को जब हम अच्छे से सीखेंगे, 10 दिन 12 दिन एक सप्ताह हम लोग काम जब करेंगे इसको, इसके ऊपर, तो क्या होगा कि हमें option chain दूसरा मेरा होगा पार्ट। Option chain में हमें क्या सीखना है, देखो option chain के अंदर भी बहुत सारे, अ, माइक्रो पार्ट्स होते हैं, वो भी मैं आपको बताता हूं। तो option chain में हमें सबसे पहले देखना है ओपन इंटरेस्ट के बारे में। Open interest, open interest OI होता है ना, तो ओपन इंटरेस्ट, उसके बाद open interest change, OI change, OI change, ये जो होता है ना ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम सिर्फ ओपन इंटरेस्ट देख के आ जाते हैं मार्केट में, लेकिन चेंज क्या हो रहा है उसके बारे में हम नहीं समझते हैं। तो हमें ओपन इंटरेस्ट के चेंज के बारे में समझना है। अभी देखो option chain में डाटा किसका रहता है, बायर का कि सेलर का। आप अगर बायर हो तो आप स-, जो उसमें जो है सेलर क्या कर रहा है वो कैसे समझोगे, ये सारा आपको option chain, open interest, open interest change and इसमें एक और आता है वॉल्यूम, ठीक है, ये आपको एनएससी के option chain में मिल जाएगा, ठीक है। तो ये option chain में आपको volume, open interest, OI change यानी ओपन इंटरेस्ट चेंज, ये जो है ना ये पार्ट्स आपको option chain में सीखने को मिलेगा। उसके बाद आपको option chain में ही मिलेगा PCR value, put call ratio, ये निकालना, ठीक है। तो ये अलग-अलग तरह से निकाला जाता है, ध्यान से समझिएगा दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट नॉलेज मैं आपको देने की कोशिश कर रहा हूं। देखो option chain में आपने ये आपने समझ गया कि हमें open interest, OI change, volume, PCR, उसके साथ इसमें देखो शॉर्ट कवरिंग के बारे में आपको मिल जाएगा, लॉन्ग बिल्डअप, लॉन्ग अनवाइंडिंग, ये सारी चीज़ें आप option chain के अंदर सीख सब जाओगे तो आपके अंदर क्या होगा, आपने वन वीक या फिर टू वीक आपने चार्ट के ऊपर काम किया, चार्ट पर सपोर्ट, रेजिस्टेंस, एंट्री, एग्जिट दोनों को सीख गए। अभी देखो option chain के ऊपर आपने काम किया, open interest, open interest change, volume, volume change, put call ratio, short covering, long buildup, इन सब चीज़ों को जब आप सीख जाओगे तो आप चार्ट और option chain दोनों को क्या करोगे, दोनों को कंबाइन कर लोगे, ठीक है। ऑटोमेटिक आपके दिमाग में ना वो सारा चीज आ जाएगा ऑटोमेटिक कि चार्ट के ऊपर ये पैटर्न बन रहा है, option chain के ऊपर ये डाटा बन रहा है, तो दोनों के बीच का क्या कॉम्बिनेशन हो सकता है, क्लियर। तब जाके आपका थर्ड और सबसे इंपॉर्टेंट आएगा price action. अधिकतर लोग price action की वीडियोस को देखकर बस सीखता लगता है उन्हें कि मैं सीख गया, नहीं, जब तक आपको चार्ट, option chain, ये सारा चीज आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा, price action को नहीं समझ सकते हैं। तो price action में लगभग चार पार्ट जो है ये आपको देखना है। तो ये चार पार्ट अगर वीडियोज बना हुआ होगा यूट्यूब पे, लोग सीक्वेंस में बनाए होंगे तब तो देख सकते हो, लेकिन अगर लोग ऐसे ऊपर ऊपर कहते हैं ना price action के नाम पर बहुत सारा वीडियोस है, लेकिन वो बस ऐसे ऊपर ऊपर आपको बता देता है। तो हमें क्या करना है, ये chart, option chain, price action तीनों को अच्छे से समझना है, ठीक है। अब आते हैं मेन पॉइंट पे। अब देखो आपका जो काम आता है नेक्स्ट, वो आता है पेपर ट्रेडिंग, ठीक है। देखो बहुत सारे लोग कहेंगे कि अरे पेपर ट्रेडिंग क्या है, लेकिन मैं कहूंगा कि एक, एक लर्नर के लिए पेपर ट्रेडिंग बहुत बड़ा हथियार है, ठीक है। कैसे, उसको मैं बताऊंगा, ठीक है। बस ऐसे रैंडम अगर कर रहे हो तो बेकार है। हम पेपर ट्रेडिंग करते हैं अपने आप को मजबूत करने के लिए, ठीक है। तो देखो वो तीन जो मैंने बताया ना, उसके अलावा और छोटी-छोटी चीजें हैं, चार्ट पैटर्न बनाना, कैंडल स्टिक, वो इंडिकेटर्स, वो सारी चीजें बेकार है, बेकार, ओनली फॉर तीन। उसके बाद जो आपको काम आएगा, तो ये आपने वन मंथ लगाया, उसके बाद क्या किया, पेपर ट्रेडिंग स्टार्ट। तो पेपर ट्रेडिंग जब स्टार्ट करोगे ना, तो यहाँ पे आपको सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट लर्निंग मिलेगी। क्या, वो मैं बताता हूं। आपका बॉडी लैंग्वेज, बॉडी लैंग्वेज, ठीक है, बॉडी लैंग्वेज आ जाता है सबसे न-, पहला वन। आपने एक महीना सीखा है, उन सब चीज़ों को आपने सीखा, अब आप आए हो paper trading, first paper trading है। अब आपके दिमाग के अनुसार, आपके व्यू के अनुसार आप कोई पेपर ट्रेडिंग कर रहे हो, तो यहाँ पे आपका क्या काम करेगा, बॉडी लैंग्वेज सबसे पहला, कि आपके अंदर कितना कॉन्फिडेंस है, आपका माइंडसेट कितना सही है। यानी कि देखो बॉडी लैंग्वेज को कह लो, माइंडसेट कह लो इसे, या फिर आप इसे कह लो, अ, साइकोलॉजी, साइकोलॉजी आप इसे कह लो, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं ना, ये आपको पेपर ट्रेडिंग जब करोगे तो आपके अंदर बिल्डअप होगा। अभी देखो साइकोलॉजी क्या है, आप अगर स्टार्टिंग में ही बहुत सारा पैसा लॉस करके फिर लर्निंग के ऊपर आए हो तो आपका जितना मर्जी सीख लो, आपका साइकोलॉजी बिल्डअप होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा, बहुत आप डरोगे ट्रेड लेने से। लेकिन आप अगर फर्स्ट स्टेप को सीखने के लिए आए हो कि नहीं मैं पहले सीखूंगा, उसके बाद मैं पहला पेपर ट्रेडिंग करूंगा, उसके बाद मैं रियल ट्रेडिंग करूंगा, तब तक क्या होगा कि आपका बॉडी लैंग्वेज, माइंडसेट, साइकोलॉजी ये काफ़ी ज़्यादा आपके अंदर बिल्डअप हो जाएगा, ठीक है। तो आपको क्या करना है, तीन, तीनों चीज़ों के सीखने के बाद ही पेपर ट्रेडिंग करना है, कम से कम वन वीक, ठीक है। वन वीक से ज़्यादा भी नहीं करना, हमें वन वीक करना है। और वहाँ से हम अपने मार्केट के जो व्यू है ना, उस व्यू के अनुसार एंट्री लेते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम पेशेंस रखेंगे, जो हम लोग साइकोलॉजी में जानेंगे। तो हमें पेपर ट्रेडिंग जो साइकोलॉजी है, जो माइंडसेट है, वो जो बॉडी लैंग्वेज है, ये पेपर ट्रेडिंग में आपको कॉन्फिडेंस देगा स्टार्टिंग पीरियड में, ठीक है। हाँ, आप अगर पहले से काफ़ी ज़्यादा लॉस कर गए हो तब जाके पेपर ट्रेडिंग आपके माइंडसेट को नहीं बदलेगा, ठीक है। तो उसके लिए आपको फिर रियल ट्रेडिंग ही करना होगा डर डर के, ओके। अभी देखो ये जो तीनों मैं आपको बता रहा हूँ, ये कोई आपको सिखा नहीं सकता, बस आपको बता सकता है, करना आपको ही है। उसके बाद देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आता है आपका risk reward, risk to reward, risk reward. देखो आपका जो रिस्क है ना वो कैलकुलेट होना चाहिए आपके दिमाग में। देखो बहुत सारे लोग हैं ना कि रिस्क रिवॉर्ड लेकर तो आते हैं, कैलकुलेट कर कर भी आते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं अपने हिसाब से रिस्क रखते हैं। देखो अपने हिसाब से अगर आप रिस्क रखोगे तो मार्केट आपका थोड़ी है, मार्केट आपको थोड़ी पहचानता है कि आप अमित हो या सोनू हो या फिर राम हो, कोई भी हो, आपका वो हमेशा क्या करेगा, रिस्क को ले जाएगा। तो अक्सर आप क्या करते हैं अपने हिसाब से जब एसएल लगाते हैं तो एसएल आपका हिट होता है, मार्केट वहां से बाउंस बैक होता है। तो हमें कभी भी जो रिस्क लेना है यानी कि एसएल जो लगाना है वो हमें चार्ट के ऊपर देखकर लगाना है। चार्ट पर कहाँ हमें एसएल हिट करेगा उससे थोड़ा हमें नीचे लगाना है, ओके। और देखो रिवॉर्ड, रिवॉर्ड भी हमें चार्ट के ऊपर ही देखना है, रिस्क भी हमें चार्ट के ऊपर ही रखना है। हम अपने मन से चार्ट पर जो है नहीं, अपने चार्ट के ऊपर ही रखेंगे रिस्क एंड रिवॉर्ड, ठीक है। अभी देखो ये चीज आपका हो गया, तो इसके बाद आपके दिमाग में चलता होगा कि इन सब चीज़ों को सीखने के बाद भी हमें प्रॉफिट नहीं हो रहा है। तो देखो इन सब चीज़ों को सीखने के बाद जो है आपको प्रॉफिट अगर नहीं हो रहा है तो फिर सिंपल और आसान शब्दों में मैं आपको कहूँगा कि आप Option Trading छोड़ दें। मेरा निवेदन है आप इन्वेस्टर बन जाएं, आईपीओज में अप्लाई करें, या फिर आप शॉर्ट टर्म में डिलीवरी में बाय करके आप प्रॉफिट कर सकते हैं। आई होप दोस्तों आपको अच्छा लगा होगा, लगा है थोड़ा भी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा वीडियो में। और भी कोई डाउट होगा, कुछ भी समझ में नहीं आया हो तो आप TELEGRAM के द्वारा हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दीजिए अपने भाई को इजाज़त, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।